Hello students, welcome to Doubtnut and welcome to your computer application class. My name is Akarsh Gupta and I am your computer application teacher. तो बच्चों ये क्लास हमारी कंप्यूटर एप्लीकेशन जिसका सब्जेक्ट कोड 165 के लिए है। तो बच्चों आज के लेक्चर में हम बात करेंगे हाइपर लिंक्स की, जिसे हम लिंक्स बोलते हैं। तो हमने जैसे कि टेबल्स की बात करी थी, ठीक है, वैसे हम बात करेंगे कि कैसे हम हाइपर लिंक और लिंक क्रिएट करते हैं html के अंदर। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो समझते हैं कि लिंक्स क्या होते हैं। तो चलो बच्चों लिंक्स के बारे में बात करते हैं कि लिंक्स क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे जो वो क्या है, हाइपर लिंक है, ठीक है, हाइपर लिंक। अब ये लिंक है क्या? जैसे कि आप सारे कई सारे लोग इंटरनेट पे जाते हो, सर्च करते हो कुछ सारी चीजें, तो भाई क्या करते हो, वेबसाइट सर्च करते हो, कुछ वेब पेजेस सर्च करते हो, कुछ इंफॉर्मेशन सर्च करते हो। तो अगर आप कोई भी वेबसाइट सर्च करते हो तो क्या करते हो, उसके अंदर आपको देखते होगे कि कई सारे वेब पेजेस होते हैं। वेबसाइट्स के अंदर क्या होते हैं, वेब पेजेस होते हैं कई सारे। अब वो वेब पेजेस को कैसे लिंक किया जाता है, ठीक है, एक वेबसाइट जो होती है हमारी वो कई सारे वेब पेजेस से मिलके बनती है, ठीक है, मल्टीपल वेब पेजेस होते हैं। अब वो मल्टीपल वेब पेजेस क्या किए जाते हैं, लिंक किए जाते हैं टुगेदर एक साथ, जिनको हम बोलते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, वेबसाइट। तो वेबसाइट क्या है, मल्टीपल वेब पेजेस के बाद जो बनता है उसको हम वेबसाइट बोलते हैं। अब वो वेब पेज कैसे लिंक किए जाते हैं, तो एक कॉन्सेप्ट आता है html के अंदर जिसको हम बोलते हैं हाइपर लिंक या लिंक बोलें, हाइपर लिंक बोलें या लिंक बोलें, एक ही बात है। लिंक का मतलब क्या होता है, ज्वाइन करना। लिंक का मतलब होता है ज्वाइन करना। जैसे कि आप वो चेन होती है, चेन में लिंक होते हैं छोटे छोटे, ज्वाइन होके एक बड़ी चेन बनती है, छोटे छोटे लिंक ज्वाइन होके बड़ी चेन बनती है, वैसे ही हाइपर लिंक, ठीक है, वैसे ही हाइपर लिंक या लिंक बोले html में, तो भाई ये क्या है, एक टेक्स्ट होता है, एक टेक्स्ट होता है जो कि ब्लू कलर से हाईलाइटेड होता था, जो ब्लू कलर से क्या होता है, हाईलाइटेड होता है। आपने देखा भी होगा वेब पेजेस पे कि जब आप इंटरनेट पे कुछ भी सर्च करते हैं तो ब्लू कलर से जो हाईलाइटेड टेक्स्ट होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, हाइपर लिंक बोलते हैं, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, हाइपर लिंक बोलते हैं। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हो तो आप क्या कर जाते हो, कुछ किसी दूसरे वेब पेजेस पे मूव कर जाते हो, किसी दूसरे वेब पेज पे मूव कर जाते हो। मैं किसी भी वेबसाइट का एग्जांपल लूं, हर वेबसाइट के अंदर लिंक्स होते हैं जो कि क्लिक करते ही आप दूसरे वेब पेज पे मूव कर जाते हैं। जैसे कि आप शॉपिंग वेबसाइट में आते हैं, शॉपिंग वेबसाइट में आप क्या देखते हैं कि भाई लिंक्स बने होते हैं, बटन बनी होती है, वो बटन्स क्या होते हैं, वो लिंक होते हैं। जैसे ही आप एक लिंक पे क्लिक करते हो तो आप दूसरी वेबसाइट, दूसरे वेब पेज पे या दूसरे पेज पे मूव कर जाते हो। तो वो लिंक का काम क्या है कि वो लिंक का काम है कि जो html web pages हैं आपके, जो वेब पेजेस हैं उनको आपस में लिंक करना। तो हमें बात करनी है यहाँ पे कि हाइपर लिंक में कैसे लिंक को जोड़े यहाँ पे, ठीक है, कैसे लिंक क्रिएट करना है। तो चलो पहले हाइपर लिंक के बारे में जान लेते हैं। A word, a word Word on website that are underline और हाईलाइटेड इन ब्लू कलर, जो कि आप देखते हो ना वर्ड जैसे कि अंडरलाइन होता है और ब्लू कलर से हाईलाइटेड होता है, ब्लू कलर से कैसा होता है, हाईलाइटेड होता है। कुछ भी जैसे लिखा होता है क्लिक हेयर, समटाइम्स लिखा होता है कैसा, क्लिक हेयर। जैसे आप क्लिक करते हो तो क्या हो जाता है, दूसरे पेज पे मूव कर जाते हो। इसी को हम क्या बोलते हैं, हाइपर लिंक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाइपर लिंक बोलते हैं या लिंक बोलते हैं, ठीक है। That you can click in order to open a new web page. बिल्कुल सही बात है कि भैया जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो एक नया वेब पेज ओपन हो जाता है, ठीक है। अब हमें सीखना है कि html में बनता कैसे वेब पेज। अब देखिए, ये देखिए आपके सामने एक डायग्राम लेके आया हूं। ये क्या है, हमारा एक लिंक है। ये क्या है, हमारा एक हाइपर लिंक है या हम लिंक बोले हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे एक दूसरे वेब पेज पे आप क्या कर जाओगे, मूव कर जाओगे। और आप सब ना डेली लाइफ में, रियल लाइफ में कहीं ना कहीं ये चीजें करते हो जब इंटरनेट का यूज करते हो। डेली सब लोग लिंक पे क्लिक जरूर करते हैं, लिंक पे काम जरूर करते हैं, बट वो लिंक को क्रिएट कैसे किया जाता है, चलिए उसको देखते हैं। तो भाई क्या है कि html में अगर कोई चीज क्रिएट करनी है तो उसके लिए क्या बने हुए हैं, टैग बने गए हैं, प्री डिफाइंड टैग बनाए गए हैं। तो वैसे ही लिंक को क्रिएट करने के लिए क्या बनाया गया है, टैग बनाया गया है। तो चलो उस टैग के बारे में जानते हैं, उस टैग को क्या बोलते हैं, html लिंक्स। कि अगर आपको html के अंदर लिंक्स क्रिएट करने हैं तो भाई कौन सा टैग होगा। तो देखो यहां पे एक टैग है जिसका नाम है ए टैग, उसको हम एंकर टैग भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एंकर टैग। ये सिंटेक्स है इस टैग का, इसको हम क्या बोलते हैं, एंकर टैग। ये टैग यूज किए जाते हैं हाइपरलिंक बनाने के लिए, ठीक है। In HTML is used to create a hyperlink on the web page. अगर आपको किसी भी वेब पेज पे कितने भी लिंक बनाने हैं, मल्टीपल लिंक्स बनाने हैं या सिंगल लिंक बनाना है, कितने भी लिंक्स बनाने हैं, तो आप ये टैग का यूज करके आप वो लिंक बना सकते हो। This hyperlink is used to link the web pages to other web pages. भाई अगर लिंक होंगे तो हम क्या कर पाएंगे, लिंक होंगे तो भाई एक वेब पेजेस से दूसरे वेब पेजेस को आपस में क्या कर पाएंगे, लिंक कर पाएंगे। जैसे कि बड़ी बड़ी वेबसाइट्स में क्या होता है कि जितने भी वेब पेजेस होते हैं वो सारे आपस में जुड़े होते हैं, बट किसके थ्रू जुड़े होते हैं, लिंक के थ्रू जुड़े होते हैं। तभी तो आप एक पेजेस से दूसरे पेज में मूव कर पाते हो। अगर वो लिंक नहीं होंगे तो आप कैसे मूव कर पाओगे एक पेज से दूसरे पेज में, ठीक है, क्लियर। चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि भाई कैसे हमें वो काम करना है, कैसे एंकर टैग का यूज करना है html लिंक्स बनाने के लिए। तो चलो देखते हैं इसको बच्चों। देखिए यहां मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये हमारे पास डायग्राम है, ये हमारे पास एक डायग्राम है जिसमें मैंने आपको समझाया है कि भाई कैसे हाइपरलिंक बनाना है। तो देखो मैंने आपको बताया कि एंकर टैग यूज करना है, क्या करना है, एंकर टैग का यूज करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे एक anchor tag A tag open करना है। ये ए टैग आपने कर लिया ओपन। उसके बाद यहाँ पे एक प्रॉपर्टी नाम है जिसका नाम है एच आर ई एफ, इसको बोलते हैं हाइपर रेफरेंस। क्या बोलते हैं, रेफरेंस।
हाइपर रेफरेंस ये क्या होती है कि भाई आप जब लिंक में क्या करोगे, जब लिंक पे क्लिक करते हो तो एक अनदर वेब पेज ओपन होता है, तो आप इसके अंदर वो वेब पेज का यूआरएल मतलब वो वो वेब पेज का पाथ पास करते हो जिस वेब पेज को आपको लिंक क्लिक करने पे ओपन करना है। लेट सपोज मैंने कहा कि हमारे पास एक लिंक है, आपने उस लिंक पे क्लिक किया, एक अलग वेब पेज खुला, एक अलग वेब पेज ओपन हुआ। उसमें क्या होगा कि भाई आप उस वेब पेज का पाथ दोगे जिस पे लिंक पे क्लिक करने के बाद, लिंक पे क्लिक करने के बाद वो ओपन होगा। तो ये प्रॉपर्टी जो है एट्रीब्यूट, इसके अंदर हम क्या देते हैं, पाथ देते हैं, यूआरएल देते हैं वेब पेज का, यूआरएल देते हैं किसका, वेब पेज का, कि जो वेब पेज आपको ओपन करना है उसका पाथ यहां पे आपको देना पड़ेगा। जैसे कि मैं चाहता हूं कि मैंने एक लिंक क्रिएट किया और क्लिक करने पे कोई वेबसाइट खुल जाए, क्लिक करने पे मेरी कोई वेबसाइट ओपन हो जाए, तो मैं क्या करूंगा, उस वेबसाइट का पाथ कॉपी कर लूंगा, उस वेबसाइट का पाथ कॉपी कर लूंगा इंटरनेट से। जैसे कि कहते हैं ना copy link address, copy link address एक ऑप्शन आता है वेबसाइट पे, जब आप वेब ब्राउजर पे कोई वेबसाइट एक्सेस करते हो तो उसका पाथ आप कॉपी करके यहाँ पे एच ई आर एफ के अंदर डबल कोट्स के अंदर लिख दोगे, डबल कोट्स के अंदर लिखोगे भाई तो क्या हो जाएगा, जैसे ही लिंक बनेगा, जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आप डायरेक्टली उस वेब वेबसाइट पे या वेब पेज पे मूव कर जाओगे। ठीक है, तो ये बात है। तो एच ई आर एफ क्या वैल्यू लेगा, एच ई आर एफ लेगा यू आर एल मतलब पाथ। यू आर एल का मतलब होता है क्या होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर बोलते हैं यूआरएल को, शॉर्ट फॉर्म होता है, शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं यूआरएल, और इसका फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये क्या होता है, एड्रेस होता है किसी भी वेब पेज का, किसी भी वेब पेज का लिंक होता है। ठीक है, तो आप यहां पे उसको दे दोगे। उसके बाद आप यहां पे जो भी टेक्स्ट लिखोगे, जो भी टेक्स्ट लिखोगे यहां के बीच में, हाइपर एंकर टैग के बीच में जो भी टेक्स्ट आप लिखोगे वो टेक्स्ट आपका लिंक बनेगा, वो टेक्स्ट क्या बनेगा, आपका लिंक क्रिएट हो जाएगा। और यहां पे लास्ट में क्या कर देंगे, टैग को क्लोज कर देंगे। ठीक है, तो भाई जो भी आप यहां पे कंटेंट लिखोगे वो कंटेंट ही लिंक जैसे काम करेगा। ठीक है, जो भी लिखोगे आप, जो भी लिख रहे हो, आप यहाँ पे कंप्यूटर कंप्यूटर होप लिख रहे हो, कुछ भी लिख रहे हो, वो काम करेगा, जो भी टेक्स्ट लिखना चाहोगे आप। ठीक है, तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, लिंक क्रिएट कर सकते हैं। तो भाई यहाँ पे क्या क्या समझे हम, यहाँ पे समझे कि भाई एंकर टैग, उसके अंदर एच ई आर एफ प्रॉपर्टी, और उसके अंदर हम फाइल का पाथ देंगे, या किसी भी वेब पेज, जो भी वेब पेज आपको लिंक के थ्रू ओपन करना है उसकी, उसको देंगे, उसको पास करेंगे, उसका एड्रेस पास करेंगे, और यहाँ पे टेक्स्ट, जिस भी टेक्स्ट को आपको लिंक बनाना है वो, और लास्ट में क्लोज कर देंगे एंकर टैग को। ठीक है, ऐसे चलिए आगे देखते हैं। इस समय समझ गए कि ए टैग होता है, क्या होता है हमारे पास, ए टैग होता है, एंकर टैग। एच ई आर एफ हमारी क्या है, एट्रीब्यूट है एंकर टैग की। क्या है, एच ई आर एफ क्या है, एट्रीब्यूट है एंकर टैग की। चलो तो देखते हैं कैसे क्रिएट करना है, मैं आपको बताता हूं, मैं लिख के बताता हूं कि कैसे आप लिंक क्रिएट कर सकते हैं। सिंपल वही चीज करेंगे, मैं आपको कोड लिख के बताता हूं।
तो देखो हमें लिखना कैसे होगा कोड। मैं अगर बात करूं कोड की तो कोड कैसे लिखोगे आप? अगर आपसे कोई बोले कि लिंक क्रिएट करना है आपको html में, आप जितने चाहो उतने लिंक क्रिएट कर सकते हो, मल्टीपल लिंक्स। आप थाउजेंड चाहो, टेन थाउजेंड चाहो, वन थाउजेंड चाहो, जितने लिंक चाहोगे उतने क्रिएट कर लोगे, बस आपको टैग को यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं कोड लिखता हूं यहाँ पे, मैं ऐसे लिख देता हूं कोड। सबसे पहले html में लिखने के लिए सबसे पहले काम करेंगे html, मैं लिखूंगा बॉडी, ठीक है। बॉडी मैं हेड और टाइटल नहीं ले रहा हूं, हेड और टाइटल नहीं ले रहा हूं, वो ऑप्शनल है कि आप ले सकते हो, आपको यूज करना तो आप यूज करिए, टाइटल लेना है तो लीजिए, मत लेना है तो मत लीजिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है, वो यूजर पे डिपेंड करता है। मैं सिंपल से लिखूंगा A H E H R E F H R E F, यहां पे मैं दे दूंगा किसी भी वेब पेज का पाथ। मैंने लेट सपोज मेरे पास एक वेब पेज है जो मैंने खुद बनाया है और मैं इस लिंक के साथ उसको क्या करने, करना चाहता हूं, लिंक करना चाहता हूं कि भाई ये लिंक बने, क्लिक करते ही क्या हो जाए, क्या हो जाए, वो ओपन हो जाए। तो मेरे पास सपोज मान लीजिए एक वेब पेज है, वेब पेज का नाम है web page one dot H T M L, ठीक है। इसको बंद किया मैंने, हो गया। मैंने लिखा क्लिक हेयर, क्लिक हेयर और यहां पे एंकर टैग कर दिया क्लोज, ठीक है। और यहां पे ओपन कर दिया, बंद कर दिया बॉडी, और यहां पे क्या कर दिया, html बंद कर दिया। तो ये देखो कितना सिंपल छोटा सा कोड है एक लिंक क्रिएट करने का। तो होगा क्या, होगा क्या कि भाई ये वेब पेज है आपका, लेट सपोज मानिए आपका वेब पेज है, लेट सपोज ये मानिए अगर आपने ये वेब पेज के अंदर बनाया है तो यहां लिख के आ जाएगा क्लिक हेयर और ऐसे अंडरलाइन हो जाएगी, ब्लू कलर में हो जाएगा, अंडरलाइन हो जाएगा, लिंक बन जाएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर माउस लेके जाओगे, जैसे ही माउस लेके जाओगे, क्योंकि माउस आपका होगा कैसे, कर्सर में, जैसे आप इस पे लेके जाओगे वो हैंड में ऐसे कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो जो भी एड्रेस आपने यहां दे रखा था, जो भी वेब पेज का आपने पाथ दे रखा था, जो भी यूआरएल दे रखा था, वो वेब पेज ओपन हो जाएगा, वो वेब पेज ओपन हो जाएगा। कि जैसे आप इस पे क्लिक करते, जैसे आप माउस से कर्सर लेके जाओगे ये लिंक एक्टिव हो जाएगा और क्लिक करते ही जो भी वेब पेज का पाथ आपने यहां दे रखा था यू आर एच इस प्रॉपर्टी के अंदर, एच आर ई एफ के अंदर, वो वेब पेज ओपन हो जाएगा। और जो भी टेक्स्ट आप यहां पे लिखोगे वो टेक्स्ट डिस्प्ले होगा, वो लिंक बनेगा, वो यहां पे लिंक क्या करेगा, बनेगा, ठीक है। क्लियर स्टूडेंट्स? तो ये इतना आसान है। तो आप चाहते हो मल्टीपल लिंक्स बनाना, ऐसे ही कितने भी आप कितने भी हाइपर लिंक्स क्रिएट कर सकते हो, बस आपको यूज करना है क्या यहाँ पे, एंकर टैग और प्रॉपर्टी एच आर ई एफ।
तो मैं आपको लिख के बता रहा हूं कि मे बी आपको लिखने में प्रॉब्लम ना हो, बट मेन चीज ये है कि आपके पास जो भी पाथ, आपको जो भी पेज ओपन करना है, जो भी एड्रेस ओपन करना है, वो एड्रेस यहां पे देना पड़ेगा डबल कोट्स के अंदर, ठीक है। चलिए, तो ये क्लियर होगा आई थिंक कि कितना आसान है ये लिखना, बहुत ही आसान है। तो हमें चीजों को याद रखना है और प्रैक्टिस करनी है। अब आगे चलते हैं, अब बात करते हैं कि भाई एंकर टैग, जो हमारा ए टैग है उसके कुछ एट्रीब्यूट्स है जो हमें पढ़ने हैं, जो हमें क्या करना है, समझने हैं। एंकर टैग बोलते हैं इसे, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं कि आपको याद हो जाए आसानी से, ठीक है। तो देखिए एंकर टैग के अंदर हमें दो एट्रीब्यूट्स यहां पे पढ़ने हैं, जिसको हमने पढ़ा H R E F attribute, वो क्या है, और टारगेट एट्रीब्यूट क्या है। H R E F attribute specifies the URL of the page that links goes to, मतलब उस पेज का यूआरएल जिस पे क्लिक करते ही लिंक आपका पेज ओपन हो जाता है। एक लिंक ऐसा पा, पाथ, लिंक का ऐसा पाथ देते हो कि जैसे आप उस पर क्लिक करते हो वो जिस पाथ में आपने पास किया होता है एच ई आर एफ को, ठीक है, जो भी पाथ आपने एच ई आर एफ में पास किया होता है वो ओपन हो जाए। यही बात कह रहा है कि H E R F attribute specifies that URL of the page the link goes to, कि मतलब जो भी पाथ आप पास कर रहे हो एच ई आर एफ के अंदर, जैसे ही लिंक पे क्लिक करो वो लिंक क्लिक करते ही वो वेब पेज ओपन हो जाए जिसका पाथ आपने यहाँ पे पास कर रखा था, ठीक है। किसका एट्रीब्यूट है? एंकर टैग का एट्रीब्यूट है, इसको याद रखना है हमें। अब एक और एट्रीब्यूट आता है टारगेट। टारगेट का मतलब क्या होता है कि यहां पे वो एट्रीब्यूट है टारगेट कि जैसे ही कि आपने क्या किया, मान लीजिए एक लिंक था हमारे पास, मैं आपको समझाता हूं कि ये सपोज ये लीजिए कि लिंक यहां पे है, आपने लिंक बना लिया, क्लिक here. अब आप क्या चाहते हो कि क्लिक करते ही, क्लिक करते ही जो हमारा वेब पेज ओपन होगा, जिसका पाथ आपने यहाँ पास कर रखा है, जो वेब पेज ओपन होगा वो क्या इसी पेज में ओपन होगा, क्या वो अलग पेज में ओपन होगा या अलग विंडो में ओपन होगा, ठीक है, कि भाई एक अलग सी विंडो बन जाएगी या एक इसी पेज के अंदर वो ओपन हो जाएगा। तो ये टारगेट स्पेसिफाई ये करता है कि जो लिंक्ड डॉक्यूमेंट है, जिसको आपने लिंक के थ्रू लिंक्ड किया है, जो जोड़ा है डॉक्यूमेंट, क्या वो डॉक्यूमेंट किस जगह ओपन होगा, उसकी ओपन होने की प्लेस क्या होगी, क्या वो इसी पेज के अंदर ओपन हो जाएगा या एक अलग टैब खुलेगा वेब ब्राउजर पे या एक अलग विंडो खुलेगी वेब ब्राउजर पे। तो ये टारगेट एट्रीब्यूट ये चीज हमें बताएगा, ठीक है। तो देखिए target attribute specifies where to open the linked document. जो डॉक्यूमेंट आपने यूआरएल के अंदर पास यूआरएल में दिया, वो लिंक्ड डॉक्यूमेंट किस जगह ओपन होगा, किस जगह, वेयर टू ओपन, ये लिखा है ना बात, स्पेसिफाइज वेयर टू ओपन, कहां पे आपको क्या करना है, ओपन करना है। क्लियर, ये बात समझ में आ गई। ये किसके एट्रीब्यूट है, एंकर टैग के हैं। कैसे लिखना है ये भी मैं बताऊंगा। चलिए तो देखते हैं कैसे लिखना है इसको।
पहले सी, पहले जान लेते हैं कि anchor tag attribute, target attribute क्या बोल रहा है, target attribute it is used to specify where to open the link. Link कि भैया जो लिंक पे क्लिक कर रहे हो वो ओपन कहाँ पे होगा, वो डॉक्यूमेंट कहाँ पे ओपन होगा, वो टारगेट एट्रीब्यूट स्पेसिफाई करता है, वो टारगेट एट्रीब्यूट हमें बताता है। ठीक है, अब देखो <clears throat> यहाँ पे क्या है, कैसे सिंटेक्स है, आपको किस कैसे लिखना है कि आपने यहाँ पे लिखा टारगेट और टारगेट के अंदर ये पांच वैल्यूज हो सकती हैं, ये पांच वैल्यूज हो सकती हैं, ये पांच वैल्यूज आप टारगेट के अंदर दे सकते हो। ये एट्रीब्यूट है हमारा, ये एट्रीब्यूट है, और ये ऑल ये है, ये सारी क्या है, ये वैल्यूज है कि भाई ये टारगेट ये ये वैल्यूज हो सकती है और हर एक वैल्यू का एक अलग काम होता है। जैसे कि हम कई सारे एट्रीब्यूट्स पढ़ते हैं, उनके अंदर वैल्यूज होती हैं जो कि वैल्यूज वर्क करती है। जैसे कि हमने फ्रेम के अंदर पढ़ा था टेबल में, जैसे रूल्स पढ़ा था कि रूल्स में ये वैल्यूज है, फ्रेम्स के अंदर ये वैल्यूज है, वैसे ही जो टारगेट एट्रीब्यूट है यहाँ पे उसकी भी कुछ वैल्यूज है। एक अलग अलग वैल्यूज के अलग अलग काम है कि क्या होगा उस वैल्यूज से। तो blank, self, parent, top, frame name, ये सारे याद रखना है कि ये पांच वैल्यूज हैं टारगेट एट्रीब्यूट की, आप ये पांच वैल्यूज दे सकते हो टारगेट एट्रीब्यूट को। क्लियर? अब ये पांच वैल्यूज हम डिस्कस करते हैं। चलिए तो डिस्कस करते हैं तो क्या होगा, अगर आप ब्लैंक पास कर रहे हो, आपने अगर सपोज किया आपने टारगेट के अंदर ब्लैंक वाली वैल्यू पास करी तो क्या होगा कि ब्लैंक क्या करेगा कि जैसे ही आप लिंक क्लिक करोगे, जैसे ही आपने क्या किया, अगर आपने क्या बनाया, एक लिंक बनाया, उसके अंदर टारगेट लिखा, टारगेट के अंदर क्या लिखा, ब्लैंक लिखा, तो क्या होगा, ब्लैंक देते ही क्या होगा, it's open the link in a new window, मतलब जो आप क्लिक करते ही ओपन करोगे एक न्यू विंडो में ओपन हो जाएगा, एक नया विंडो खुल जाएगा वेब ब्राउजर में, वहां पे आपका वो वेब पेज ओपन हो जाएगा जिसको आपने लिंक किया था, जिसने आप, जिसको आपने क्या किया था, लिंक किया था। क्लियर? अगर आप ब्लैंक देते हो, self it is default value, ये याद रखना है। सेल्फ क्या होती है, डिफॉल्ट वैल्यू होती है, मतलब कि जो लिंक आपने बनाया है उस पर अगर आप क्लिक करोगे तो जो आपका लिंक्ड डॉक्यूमेंट है, जो लिंक्ड डॉक्यूमेंट है जिसको आपको ओपन करना है लिंक के थ्रू, वो सेम पेज में ओपन हो जाएगा। कहां हो जाए, हो जाएगा सेम पेज में ही ओपन हो जाएगा। It's open linked document in the same frame, जो सेम फ्रेम में ही ओपन हो जाएगा। मतलब जैसे कि अगर मैं ये बात करूं कि यहां पे आपने लिंक बनाया है, ठीक है, आप जैसे ही क्लिक करोगे तो जो लिंक्ड डॉक्यूमेंट है, जो ओपन होने वाला डॉक्यूमेंट है, वो इसी पेज में ही ओपन हो जाएगा। कब होगा? जब आप टारगेट की वैल्यू क्या दोगे, सेल्फ दोगे। ठीक है, चलो पेरेंट, It's open the linked document in the parent frame set. Parent frame set का मतलब क्या है कि भाई कि जो टैब है, जैसे कि वेब ब्राउजर में कई सारे टैब होते हैं, कई सारे टैब होते हैं, तो वो टैब में ही उसी टैब के अंदर ओपन होगा, उसी टैब के अंदर सेम फ्रेम, क्या बोल रहा है, पेरेंट फ्रेम सेट, ठीक है, ये बात है। तो जो डॉक्यूमेंट ओपन होगा वो उसी टैब में, उसी पेज में ओपन हो जाएगा। Top, it's open the linked document in the full body of the window. मतलब ये कैसे ओपन होगा कि जब आप टॉप दोगे तो क्या होगा, पूरे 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 विंडो में ओपन होगा, पूरे पेज में आपको दिखेगा वो वेब पेज। ऊपर से जो टाइटल वाइटल वाला जो टाइटल बार होता है वो शो नहीं होगा वहां पे। तो जो लिंक्ड डॉक्यूमेंट होगा ओपन होगा वो पूरे पेज के अंदर फुल बॉडी में ओपन होगा, फुल बॉडी में ओपन होगा। तो यहां यही बात लगी, जबकि आप टॉप स्पेसिफाई करोगे टारगेट को, क्या करोगे, टॉप स्पेसिफाई करोगे टारगेट को, ठीक है। <clears throat> Frame name, it's the open the linked document in the named frame. अगर आपने क्या किया है कि मान लीजिए आपने कोई फ्रेम का नेम दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, फ्रेम का कुछ भी नेम दे सकते हो आप, यहाँ पे नेम दिया हुआ है आपने फ्रेम नेम, जो भी नेम दोगे आप फ्रेम नेम में वो उस फ्रेम में ओपन हो जाएगा। मतलब लेट सपोज आपने किसी, किसी <clears throat> अलग फ्रेम का, मतलब अलग टैब का नेम दिया हुआ है, ठीक है, अलग विंडो का नेम दिया हुआ है, तो वो उस विंडो में जाके ओपन हो जाएगा, वो उस विंडो में जाके ओपन हो जाएगा, ठीक है, जो भी आप दोगे। तो ये पांच है। और ये याद रखना है कि जो डिफॉल्ट वैल्यू होती है टारगेट की क्या होती है, सेल्फ होती है। जो डिफॉल्ट वैल्यू मींस कि अगर आप टारगेट को कोई वैल्यू नहीं दे रहे हो, अगर आप टारगेट को कोई वैल्यू नहीं दे रहे हो या आप टारगेट एट्रीब्यूट यूज नहीं कर रहे हो हाइपरलिंक के अंदर, तो क्या होगा, वो बाय डिफॉल्ट उसी पेज के अंदर ओपन होगा, बाय डिफॉल्ट उसी पेज के अंदर ओपन होगा। ये बात है यहां पे। तो ये पांच वैल्यू आपको याद रखनी है। ये एट्रीब्यूट किसका है, टारगेट एट्रीब्यूट का है। कि टारगेट एट्रीब्यूट क्या बताता है कि जो लिंक्ड डॉक्यूमेंट है, जो डॉक्यूमेंट आप लिंक के थ्रू ओपन करोगे वो कहां पे ओपन होगा, ठीक है, ये हो गया। चलिए, बहुत आसान है, ये सिंपल सी चीज है लिंक क्रिएट करना। अब बात करते हैं html links color। हमने ये बात पहले टर्म वन में देख चुके हैं, हम ये बात टर्म वन में देख चुके हैं। कुछ प्रॉपर्टी के नाम हमने टर्म वन में सुने थे, वी लिंक, ठीक है, लिंक, ए लिंक, ये प्रॉपर्टीज देखी थी। उस समय ये प्रॉपर्टीज कहां यूज की जाती थी, बॉडी टैग के अंदर। ये प्रॉपर्टीज को यूज कहां किया जाता है, ये प्रॉपर्टीज यूज की जाती हैं किसमें, बॉडी टैग में। बॉडी टैग के एट्रीब्यूट हैं ये, ठीक है, ये याद रखना, ये बॉडी टैग के एट्रीब्यूट्स हैं। तो अगर ए लिंक वी लिंक की बात करूं तो वी लिंक का मतलब होता है विजिटेड लिंक, ए लिंक का मतलब होता है सिंपल जो आपका लिंक है, ए लिंक का मतलब है एक्टिव लिंक। अगर मैं बात करूं कि भाई बाय डिफॉल्ट कलर क्या होते हैं, किसी भी लिंक का बाय डिफॉल्ट कलर क्या होते हैं, तो देखो यहां पे लिखा है कि विजिटेड लिंक का जो कलर होता है, अंडरलाइन होता है, वो ब्लू होता है। विजिटेड, अनविजिटेड क्या होता है? अनविजिटेड मतलब अभी तक जब जब आपने लिंक है ये हमारे पास, सपोज कीजिए लिंक है और लिंक को आपको क्लिक नहीं किया है, लिंक को आपने क्लिक नहीं किया मतलब विजिट नहीं किया है, तब तक उसका कलर कैसा रहेगा? ब्लू रहेगा। ठीक है, बाय डिफॉल्ट ऑल ब्राउजर के लिए, ऑल ब्राउजर के लिए। जब आप उसको विजिट कर लेते हो, जब आप क्या करते हो, विजिट कर लेते हो, तो वो पर्पल हो जाता है बाय डिफॉल्ट, जब तक कि आपने कलर स्पेसिफाई नहीं किया है पर्पल कलर हो जाता है विजिटेड लिंक का। मतलब लिंक क्लिक करने के बाद, मतलब आपने विजिट कर लिया है तो पर्पल कलर में हो जाएगा लिंक। नाउ रेड क्या होता है? एक्टिव लिंक होता है। मतलब जैसे ही आप लिंक के ऊपर माउस को होवर करोगे, मतलब लिंक के ऊपर जैसे लिंक है ये हमारा, ठीक है, क्लिक here, इस पे आप जैसे ही माउस लेके जाओगे तो रेड हो जाएगा ये, और क्लिक करते ही रेड हो जाएगा। बीइंग क्लिक्ड मतलब क्लिक होने से पहले जैसे माउस लेके जाओगे वो एक्टिव हो जाएगा, मतलब क्लिक करने के लिए रेडी हो जाएगा। तो जैसे इस पर क्लिक करोगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा रेड। ठीक है, ये बाय डिफॉल्ट कलर है, ये बाय डिफॉल्ट होते हैं जब आप कलर स्पेसिफाई नहीं करते हो। क्या करते हो? नहीं करते हो। अगर आपको कलर अपने अकॉर्डिंग रखने हैं, कलर आप, आप अपने अकॉर्डिंग रखना चाहते हो तो यूजर क्या करता है, यूजर सिर्फ ये करता है कि बॉडी टैग के अंदर, बॉडी टैग के अंदर वी लिंक, ठीक है, यहां पे कलर दे देता है, ए लिंक और लिंक, जो भी कलर आपको देने हैं वो आप यहां पे पास कर सकते हो। जो भी कलर आप सेट करोगे उसके अकॉर्डिंग यहां पे कलर सेट हो जाएगा। बाय डिफॉल्ट तो ये रखते हैं, बाय डिफॉल्ट तो ये होता है कि जब आपने कलर को specify, a link v link को कुछ स्पेसिफाई नहीं किया है, बट आप चाहते हो कि अपने अकॉर्डिंग हम क्या कर लें, कलर को चेंज कर दें किसी भी लिंक का, तो आप v link, a link, link property यहां पे क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो बॉडी टैग के अंदर। और यहां पे कलर आप कलर का नेम भी दे सकते हो, कलर की कोड भी दे सकते हो, कलर कोड भी पास कर सकते हो और कलर का नेम भी आप यहां पे दे सकते हैं। तो जरूरी नहीं कि ये तो बाय डिफॉल्ट है, आप चाहते हो कि मेरा ग्रीन हो जाए, ब्लू हो जाए, कुछ भी कलर आप यहां पे देना चाहते हो वो आप दे सकते हो बेटा। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो ये तीनों वैल्यूज कलर स्पेसिफाई करने के लिए होती है। लिंक की v link, visit, unvisit, v link का मतलब विजिटेड लिंक के लिए होता है, ए लिंक का मतलब जो आप लिंक एक्टिव होने के लिए, और लिंक का मतलब जो लिंक का कलर चाहते हो। ठीक है, क्लियर? ये क्लियर होगा। लिंक के कलर याद रखने हैं और ए लिंक वी लिंक को मतलब समझना है, क्योंकि ए लिंक का वी लिंक का मतलब थोड़ा वहां कम समझ में आया होगा कुछ बच्चों को कि क्या मतलब है, बट यहां पे समझ में आना है कि ये हम इसके थ्रू अपने लिंक को कलर स्पेसिफाई कर सकते हैं। क्लियर? चलिए अब आगे चलते हैं। आगे बात क्या करते हैं, देखिए किस तरह से करना है यहाँ पे। देखिए इस तरह से लिंक लिखा है ना, कलर देखिए कि भाई लिंक का मतलब क्या है, this change the colour of the link on the page that have not yet been visited. मतलब वो लिंक का कलर सेट करता है ये कि जो लिंक विजिट नहीं किया गया है अभी तक। ये लिंक प्रॉपर्टी उस लिंक का कलर सेट करती है जो कि अभी तक विजिट नहीं किया गया है।
We link, we link उसका प्रॉपर्टी सेट करती है कि जो विजिटेड है, मतलब क्लिक कर, विजिट होने के बाद लिंक का कलर क्या होगा, जब लिंक पे क्लिक कर दोगे आप उसके बाद क्या होगा। This changes the colour of the link on the page that already have been visited, मतलब जो कि जो लिंक विजिट हो चुका है उसका कलर चेंज करता है V link. A link, this changes the colour those links that are being click, वो कलर सेट करता है, उस लिंक का कलर सेट करता है जिसको आप क्लिक करने जा रहे हो। मान लीजिए आपके पास कोई लिंक आप जा रहे हो उसको बीइंग क्लिक, मतलब जो क्लिक होने से पहले ही एक्टिव कर देता है लिंक को, तो वहां पे आप ए लिंक की प्रॉपर्टी का यूज करते हो। ठीक है, ए लिंक प्रॉपर्टी का यूज करते हैं। और मैंने आपको दिखाया है कि आप इस तरह से लिंक क्रिएट कर सकते हैं। आप किसी भी वेबसाइट का एड्रेस पास कर सकते हैं एच आर ई एफ में और लिंक बना सकते हैं। जैसे ही क्लिक करोगे वो डायरेक्टली आप उस वेबसाइट में मूव कर जाओगे। तो तीन मैंने यहाँ पे आपको ये दिखाए हुए हैं। ठीक है, आप कितने भी चाहो, जितने चाहो उतने लिंक क्रिएट कर सकते हो, जितने चाहो उतने लिंक बना सकते हो बेटा। ठीक है, तो ये याद रखना है। क्लियर? चलिए यहां तक क्लियर होगी ये बात। <clears throat> अब देखते हैं अब आगे क्या है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आता है sending a email from a browser. आपको क्या करना है, ब्राउजर के थ्रू ईमेल सेंड करना है। मतलब आपको एक लिंक बनाना है, जैसे उस लिंक पे क्लिक करो आपको ईमेल करने के लिए विंडो खुल जाए, विंडो ओपन हो जाए। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। लिंक के थ्रू विंडो ओपन करना है। यहां पे ये लिखा है कि sending email from a browser, web browser से आपको ईमेल्स करना है। बहुत सारे बच्चे ईमेल करते हैं, जीमेल एप्लीकेशन से करते होंगे, इंटरनेट पे जीमेल ओपन करते हैं, वहां पे लॉगिन करते हैं। बट हम यहाँ पे क्या करेंगे कि एक ऐसा लिंक बनाएंगे कि जो लिंक क्लिक करते ही क्या हो जाए, ईमेल सिस्टम ओपन हो जाए आपके कंप्यूटर के अंदर और आप मेल कर सको। ठीक है, चलो देखते हैं क्या है। यहां पे एक आता है mail to link. Mail to link क्या है इसको समझना है हमें। ठीक है, ये क्या चीज है देखिए, Mailto Link एक क्या है, टाइप ऑफ html लिंक है, एक टाइप ऑफ html लिंक है जो कि क्या करता है, आप जब भी इसको लिंक के अंदर यूज करते हो तो ये क्या करता है, आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर जो भी डिफॉल्ट ईमेल क्लाइंट होता है, जो भी डिफॉल्ट ईमेल क्लाइंट होता है उसको एक्टिव कर देता है, उसको एक्टिव कर देता है। हर कंप्यूटर के अंदर, विंडोज के अंदर होता है, ठीक है, मैक के अंदर भी कुछ अलग क्लाइंट सिस्टम होगा, ईमेल सिस्टम, तो वो उसको एक्टिवेट कर देता है जो डिफॉल्ट होता है, जिसको आपने डिफॉल्ट पे सेट कर रखा होता है। Mail to link is a type of HTML link that activates the default mail client on the computer for sending email. इस बात को नोटिस करना है, कौन सा डिफॉल्ट मेल क्लाइंट जो कि आपके कंप्यूटर में दिया गया होगा पहले से कि भाई ये डिफॉल्ट मेल क्लाइंट सिस्टम है, इसके थ्रू आप मेल कर सकते हो। जैसे जीमेल और ये सब डिफॉल्ट नहीं है कि मतलब इसको तो आप चाहते हो भाई ओपन करते हो, बट हर एक कंप्यूटर के अंदर एक डिफॉल्ट मेल क्लाइंट सिस्टम होता है, जैसे कि आपके मोबाइल में भी है। आपके मोबाइल में आप जीमेल भी इंस्टॉल करते हो, बट एक और डिफॉल्ट ईमेल ऐप भी है वहां पे, एक डिफॉल्ट ईमेल ऐप है जिसके थ्रू आप मेल कर सकते हो।
ठीक है। The browser requires a default email client software installed on his computer on his computer in order to activate email client system. Web browser को चाहिए होता है भाई, जब भी वेब ब्राउजर के थ्रू आप ईमेल सेंड करोगे तो आपके कंप्यूटर में एक default email client system install होना चाहिए, हो होना चाहिए, ठीक है। इसका काम इतना ही कि डिफॉल्ट वाले को सेट करता है, तो default email client software installed होना चाहिए, ठीक है। Mail to link is written like a regular link with the extra parameter inside the href attribute. अब इसको लिखते कहां पे, कैसे यूज करना है, मैं उसको दिखाता हूं, वो सिंटेक्स आपको दिखाता हूं। तो देखिए ये सिंटेक्स है, आपको इसको यूज कहां करना है, आपको यूज इसको H E H R E F के अंदर लिखना है। कि आपने क्या किया, एंकर टैग ओपन किया, एच आर ई एफ लिखा, डबल कोट्स ओपन किए, उसके अंदर मेल टू, मेल टू जो है इसको लिखा आपने, इसको राइट किया, फिर क्या लगाया, कोलन, यहां पे क्या है, कोलन है बीच में, कोलन, ठीक है। और वो ईमेल, यहां पे ईमेल का नाम, ईमेल का एड्रेस देना है, ईमेल एड्रेस देना है जिसको आपको ईमेल करनी है, क्योंकि ईमेल तो तभी कर पाओगे जब ईमेल एड्रेस होगा। मान लीजिए आप मुझे ईमेल करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे, मेरा ईमेल एड्रेस आपके पास होना चाहिए। तो भाई अगर आपको किसी को ईमेल करना है वेब ब्राउजर के थ्रू या सेंड करना है तो आपको उसका ईमेल पता होना चाहिए। तो आपको मेल टू कोलन लगाना है, ईमेल एड्रेस लिखना है और डबल कोट्स क्लोज कर देना और लिंक लिख देना है। तो जो भी लिंक यहां पे टेक्स्ट लिखोगे, जो भी टेक्स्ट लिखोगे वो लिंक बन जाएगा, और जैसे ही उस पर क्लिक करोगे तो क्या होगा, आपका default email client system computer के अंदर ओपन हो जाएगा और फिर आप मेल कर सकते हो बेटा, ठीक है। चलो तो ये बात देखो, समझो, समझ गए कि किस तरह से लिखना है, इसी तरह से सिंटेक्स है इसका। अब आगे देखते हैं कि कैसे करना है, कैसे कोड लिखना है। देखो मैं कोड लेके आया हूं, एग्जांपल लेके आया हूं, बिल्कुल लेके आता हूं आपके सामने एग्जांपल हमेशा, कि भाई आपको ये बात समझ में आ जाए। देखिए बच्चे, देखो क्या लिखा हमने, html body title लिख दिया, पी टैग लगा दिया, सेंडिंग ईमेल करके ऐसे लिख दिया हमने, ठीक है। मैंने क्या लिखा, ए एच ई आर एफ। देखो यहाँ पे कैपिटल लेटर्स के अंदर कोड लिखा गया तो टेंशन मत लेना, क्योंकि आपको पता है कि html केस सेंसिटिव नहीं है, html केस सेंसिटिव नहीं है, मतलब वहां पे टैग आप स्मॉल लेटर में भी लिख सकते हो, कैपिटल लेटर में भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो देखो आपने किया क्या है कि यहाँ पे मेल टू, यहां पे हमने लिखा है मेल टू पायल गुप्ता एनसीआर, जो भी ईमेल एड्रेस, ये क्या है हमारा ईमेल एड्रेस है, ठीक है।
ये ईमेल एड्रेस है, आपने जिसको मेल करनी उसका ईमेल एड्रेस यहाँ पे लिखा, फिर यहाँ पे टेक्स्ट लिख दिया कुछ, ठीक है, टेक्स्ट लिख दिया और एंकर टैग को कर दिया क्लोज, ठीक है। इसको आपने इस कोड को कहां पे रन करा, वेब पेज में। तो देखो ये लिंक बन गया, ये लिंक क्रिएट हो गया ईमेल के लिए, ये लिंक क्रिएट हो गया ईमेल के लिए, ठीक है। कि आप जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करोगे, जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके कंप्यूटर के अंदर डिफॉल्ट ईमेल क्लाइंट जो है, डिफॉल्ट मेल क्लाइंट सिस्टम जो है वो ओपन हो जाएगा। अगर मैं इसको ओपन करूं, जैसे इस पे क्लिक करता तो क्या होता, मैं इसको क्लिक करता तो ओपन होता ऐसा कुछ। यहां पे लिखा है कि after clicking on the link the following page appear, इस तरह का पेज अपीयर हो जाएगा, इस तरह का पेज अपीयर हो जाएगा। तो यहां आप इसके थ्रू क्या कर सकते हो, वेब पेज ओपन, या आप क्या कर सकते हो, मेल कर सकते हो। देखो फ्रॉम कौन होगा, जो तुम भेज रहे होगे, तुम्हारे कंप्यूटर में तुम्हारा डिफॉल्ट ईमेल क्लाइंट सिस्टम होगा कि भाई तुम्हारी ईमेल तो होगी, और मेल टू के अंदर जो ईमेल यूज करी थी हमने, जो ईमेल मेल टू के अंदर यहां पे यूज करी थी, वो ईमेल यहां पे देखो आ गई है, यहां पे आ गई है, ठीक है। तो ये क्या है हमारा, ये कंप्यूटर का डिफॉल्ट डिफॉल्ट मेल क्लाइंट है, ठीक है, डिफॉल्ट मेल क्लाइंट सिस्टम है ये, ठीक है बच्चे, डिफॉल्ट मेल क्लाइंट सिस्टम है। तो अब आप मेल कर सकते हैं, यहाँ पे आपको मेल करना तो पता ही है कैसे मेल करते हैं, ठीक है। तो ये विंडोज की बात करो तो विंडोज में ये होता है, विंडोज में तो हर अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, अलग अलग कंप्यूटर के लिए अलग अलग, मतलब जो ऑपरेटिंग सिस्टम पे डिपेंड करता है उसके अंदर डिफॉल्ट ईमेल क्लाइंट सिस्टम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम पे डिपेंड करता है कि विंडोज का अलग होगा, मैकबुक का अलग होगा, जो एप्पल के लैपटॉप है, आपके मोबाइल एंड्रॉयड है तो एंड्रॉयड के अंदर भी डिफॉल्ट ईमेल क्लाइंट होगा, जो ऐप है वो क्या होगा, ठीक है। तो जैसे ही आप ये प्रॉपर्टी यूज करते हो तो ये आपका खुल जाता है ओपन, तो आप यहां से आप मेल कर सकते हो। बस आपको क्या करना है, सब्जेक्ट लिखना है, यहाँ पे मेल टाइप करनी है, मेल टाइप करते हैं सेंड पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्या लिखा है, सेंड, ठीक, सेंड पे, तो ये हो जाएगा। ऐसे मेल करते हैं। तो हमें यही पढ़ना था html के अंदर कि हम हाइपर लिंक कैसे क्रिएट करते हैं और मेल टू का क्या यूज है। तो मेल टू का यही बता दिया कि भाई आपको अगर मेल करनी है वेब ब्राउजर के थ्रू, एक लिंक बनाना है कि ईमेल, ईमेल करना है, तो आपने उस लिंक पे क्लिक किया तो आपका कंप्यूटर के अंदर default email client system open हो जाएगा। इस बात को याद रखना कि default email client system open होता है, ठीक है। तो चलिए अब क्या है, अब बारी आती है हमारी क्या, प्रैक्टिकल की। चलो प्रैक्टिकल देखते हैं, रेडी हो जाओ प्रैक्टिकल के लिए। मैं आपको प्रैक्टिकल में क्या दिखाऊंगा कि लिंक कैसे बनता है और डिफॉल्ट ईमेल सिस्टम कैसे ओपन होगा। चलो रेडी हो जाओ बेटा, प्रैक्टिकल करते हैं फिर।
तो देखिए बच्चों, मैं आ गया हूं आपके सामने ये प्रैक्टिकल लेके। तो देखिए मेरे पास ये कोड है, यहाँ पे मैंने इस कोड के अंदर मैंने दो एंकर टैग यूज किए हुए हैं। एक मैंने आपको सिंपल ये देखिए, जैसे कि मैंने इसको हाईलाइट कर रखा है, इसको मैंने आपको दिखाया है कि कैसे हमें लिंक क्रिएट करना है। अगर मैं बताऊं आपको तो मैंने किया क्या है, यहाँ पे यहाँ पे एंकर टैग लगाया जिसको मैंने आपको बताया लेक्चर के अंदर। फिर ये एच आर ई एफ, ये हमारे क्या है, एक एट्रीब्यूट है जिसके अंदर हमें यू आर एल देना होता है, जिस भी वेब पेज को आपको ओपन, ओपन करना होता है। और मैंने टारगेट एट्रीब्यूट का यूज किया, तो मैंने टारगेट की आपको पांच वैल्यूज बताई थी। यहां पे मैंने यूज की है ब्लैंक। क्या यूज किया है, ब्लैंक। मींस कि क्या होगा, जब भी आप लिंक पे क्लिक करोगे तो जो वेब पेज ओपन होगा वो दूसरे विंडो में ओपन होगा, एक न्यू विंडो में ओपन होगा। तो लिंक में मैंने किसका एड्रेस दे रखा है, एड्रेस दे रखा है मैंने आपको कि यहां पे क्लिक करते ही आप एनसीईआरटी की वेबसाइट पे विजिट कर जाएं। तो मैंने एनसीईआरटी वेबसाइट का जो लिंक है, यूआरएल है, उसको यहां पे मैंने पास कर दिया है एच आर ई एफ के अंदर। ठीक है, तो कैसे क्या होगा कि जब ये टेक्स्ट, ये टेक्स्ट जो दिख रहा है आपको, ये लिंक क्रिएट हो जाएगा, ये हमारा क्या बन जाएगा, एक लिंक बन जाएगा। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो क्या होगा, क्लिक करते ही वो एनसीईआरटी की वेब पेज पे ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया पहला एंकर टैग जिसमें हमने, हमने पढ़ा था H R E, H R E F और टारगेट। दूसरे एंकर टैग के अंदर मैंने आपको दिखाया मेल टू का यूज। अब ये मेल टू क्या करेगा, देखिए कि कैसे लिखना है मेल टू को, डबल कोट्स के अंदर, फिर बीच में कोलन और ईमेल आईडी, ईमेल एड्रेस जिस यूजर को आपको ईमेल करना है। तो ये मेल टू क्या करेगा, जैसे आप मेल टू वाले लिंक पे क्लिक करोगे, जैसे कि ये लिंक है हमारा, ये टेक्स्ट जो है वो लिंक बन चुका होगा। जैसे इस पे क्लिक करोगे तो जो भी आपके सिस्टम का डिफॉल्ट क्लाइंट ईमेल सिस्टम होगा वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने यहां पे दो लिंक बनाए, एक लिंक से आपको यह समझाया है कि एक लिंक कैसे वर्क करेगा, एक लिंक के थ्रू आप ईमेल कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं इसका आउटपुट। बाकी आपको उसी तरह से करना है। html टैग मैंने यहाँ पे हेड का यूज कर लिया है, बॉडी का यूज कर लिया है और एक एच वन टैग भी यूज कर लिया जिसके थ्रू हम क्या बना ले रहे हैं, एक हेडिंग बना ले रहे हैं। तो चलिए इसका आउटपुट अगर देखें तो इसका आउटपुट कुछ ऐसा आएगा। ये मेरे पास फाइल है, मैं इस फाइल को यहाँ पे रन करता हूँ। ये मेरे पास फाइल है, मैंने इस फाइल को रन किया तो देखिए कुछ इस तरह से आपके सामने ये लिंक आ गए हैं। ये लिंक जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करोगे, click here to visit NCERT website, जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आप एनसीईआरटी की वेबसाइट पे चले जाओगे, कि जिसमें मैंने आपको ये बताया कि जैसे टारगेट आपने क्या दिया होता, ब्लैंक एट्रीब्यूट दिया हुआ था। टारगेट क्या दिया हुआ था, टारगेट जो एट्रीब्यूट है उसकी वैल्यू क्या दी थी, ब्लैंक। तो मतलब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो एक न्यू विंडो में आपका अगला वेब पेज ओपन होगा। देखिए मैं क्लिक करता हूं, जैसे मैंने क्लिक किया तो देखिए आपके सामने ये एनसीईआरटी की वेबसाइट ओपन हो गई। तो मैंने ये पाथ, ये वाला पाथ उठा के सिर्फ कॉपी किया था, जो कि मैंने ऊपर यहां हाईलाइट कर रखा है, और इस पाथ को कॉपी करते हुए उस एच आर ई एफ प्रॉपर्टी के अंदर यूज किया। तो क्या किया इसने, लिंक ने इस वेब पेज को और आपका जो वेब पेज आपने क्रिएट किया था दोनों पेजेस को क्या कर दिया, आपस में लिंक कर दिया। ठीक है, तो इस तरह से हम लिंक क्रिएट कर सकते हैं।
क्लियर। अब दूसरा लिंक देखिए, दूसरा लिंक मैंने बनाया है क्लिक here to email. जैसे आप क्लिक करोगे, देखो जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके कंप्यूटर के अंदर default, default email system open हो गया। ये हमारा एक ईमेल सिस्टम है, डिफॉल्ट है। आप यहां से ऐसे टाइप करोगे तो आप न्यू ईमेल क्रिएट कर सकते हो, जो आपको ईमेल करनी है, जिसको भी करनी है आप यहां पे ईमेल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे बना सकते हैं हाइपरलिंक के थ्रू, आप ईमेल भी कर सकते हैं, आप कोई भी लिंक क्रिएट कर सकते हैं। तो आप ये कोड को देखिए, और मैंने बताया आपको V link, A link property, आप बॉडी के अंदर A link V link property use कर सकते हैं। आप लिंक लिख सकते हैं, यहाँ पे लिंक के अंदर कोई भी कलर स्पेसिफाई कर सकते हैं, रेड कर दिया मैंने, ठीक है। आप वी लिंक के अंदर कुछ भी कलर लिख सकते हैं, वी लिंक के अंदर लिख दिया मैंने <clears throat> purple, और आप ऐसे ही ए लिंक प्रॉपर्टी का यूज करके आप ये कलर स्पेसिफाई कर सकते हैं। मैंने लिख दिया ग्रीन, ठीक है। तो इस तरह से आप कोड को यहां पे इस तरह से प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये ए लिंक, वी लिंक और लिंक, तो आपको क्लियर होगा कि कैसे क्या करना है। तो आपको ध्यान रखना है कि जिस भी वेब पेज को आपको लिंक करना है उसका पाथ यहां पे आपको पास कर देना है, ठीक है। किसी भी वेब पेज को अगर आप अपने अकॉर्डिंग आप दो वेब पेजेस आपने खुद बनाए हैं, अगर आपको उनको लिंक करना है तो आप वो दोनों वेब पेजेस को एक लोकेशन पे रख लो। जैसे कि आपने web page one, web page two बनाए हैं, दोनों वेब पेजेस को एक फोल्डर के अंदर सेव कर लो और बस क्या करो, एच आर ई एफ के अंदर जो भी वेब पेज ओपन करना है उस वेब पेज का नाम पास कर दो, तो आपका लिंक क्रिएट हो जाएगा। दोनों वेब पेजेस आपस में क्या हो जाएंगे, लिंक हो जाएंगे। आपको अगर मेल करना है तो आप ये मेल टू प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हैं यहाँ पे, और जो भी ईमेल पे एड्रेस आप पास करेंगे वो आपका ईमेल एड्रेस होगा जिसको आपको ईमेल करनी है। तो ये था हमारा प्रैक्टिकली। तो आप इस कोड को अपने से भी ट्राई कर सकते हैं, आप खुद भी ट्राई करिएगा। तो चलिए, I think मुझे लगता है कि ये कोड आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब चलते हैं अपनी क्लास में हम लोग वापस। चलो, तो प्रैक्टिकल आपने देखा होगा, आप समझ गए होंगे किस तरह से मेल आपको कर सकते हो और किस तरह से आप हाइपरलिंक क्रिएट कर सकते हो। तो A link V link property भी आपने देख ली होगी कि मैंने A link V link property का यूज कर दिया है उसमें। तो इस तरह से हम हाइपरलिंक को क्रिएट कर सकते हैं। तो बच्चों I think ये क्लास आपको समझ में आया होगा, ये प्रैक्टिकल भी समझ में आया होगा। तो चलो तो मिलते हैं अगली क्लास में, और अगली क्लास में हम क्या देखेंगे, अगली क्लास में हम देखेंगे सीएसएस के बारे में। किसके बारे में? सीएसएस के बारे में, कि सीएसएस क्या होता है, जिसको हम बोलते हैं कास्केडिंग स्टाइल शीट, उसका यूज कैसे किया जाता है, वो होता क्या है html में, ठीक है। ये अलग चैप्टर है, बिल्कुल डिफरेंट चैप्टर है, तो बट रिलेटेड टू html है, रिलेटेड टू html। अगर आपने html समझा है तो आप बहुत ही आसानी से ये चैप्टर भी समझ जाएंगे। तो आपको क्लास बता देता हूं, टाइमिंग 1 पीएम होती है मंडे, Wednesday and Friday. तो फ्राइडे को हम मिलेंगे यहाँ पे आपसे क्लास में, ठीक है। तो आप आ जाना, लाइव मिलूंगा मैं आपको, जो भी डाउट होंगे उसको देख लेंगे। तो भाई अच्छे से पढ़ते रहिए, प्रिपरेशन करते रहिए, तब तक के बाय बाय, टेक केयर और धन्यवाद। और क्लास को लाइव सब्सक्राइब और शेयर जरूर करो, जो भी आपके कंप्यूटर एप्लीकेशन के स्टूडेंट्स हैं, जो भी फ्रेंड्स हैं, उनको भी ये क्लास शेयर करो। Bye bye, take care students.